तो अभी इस वक्त हम खेंचर कैसल जनके ओल्ड कोर्ट के एंटरंस पे हैं और यह इसका इन्फरमेशन साइन है जहां से आप देख सकते हैं कि यह जो कैसल है यह 17th सेंचरी में बिल्ट की गई और यह इसकी एक्च्वल पिक्चर है अमें तो से जब यह बिल्ट की गई थी तो इस कंडिशन में थी यह बिल्ट के साथ साथ बहुत सारे बदलाव आते हैं चीजों के अंदर तो इसकी वज़ा से अब इसकी कंडिशन कुछ ऐसी है जो के मेरे ख्याल में स्टिल ज्यादा बुरी नहीं है कि अब अब इस अब तक मैंने देखी है इस कैसल का जो स्ट्रक्चर है वह काफी बेहतर लगा है मुझे जो स्टिल इस बेहाए मुझेट कहाई सब्सक्राइड के अब पासी बेहतर लगा है still these people here in Ireland they try their level best to save their historical places and heritage from their ancestors but definitely time is time so let's go I'll try to take you near to the castle or and I try my best to show you from inside as well and the good news is that okay I'm castle ke under ja sakti hain aur I can show you from inside as well as there is no restriction here as well as I told you that this castle is in a better situation because they don't have any restrictions in this castle so guys this is a pretty historical place this is a pretty historical place this is a place जिस ने उस तमाम वक्त को देखा है जो आज के दोर में जो इनसान है जो हम लोग हैं हमने नहीं देखा लेकिन वक्त में इसके उपर अपनी बहुत गहरी चाप छोड़ी है अजय के यह प्लेस कि प्नी शांदार और शहाना थी इस दा इंटियर वन इस वाद विए उस वत कुछ इस तरहां थी इस वाद दानी एंग किछन बैडर वन उस वक्त जिंदगी बहुत सादा थी लोगों की और लोग and this was a private apartment of the Lord of Kinter Castle वो जो लोग थे उनका ये था के वो बहुत ज्यादा सादा जिंदगी गुजारते थे and this is the floorboards this is also an entrance अब देख सकते हैं अपर ये कहांपर बहुत सारी entrance बनी हुई है और windows भी है जो कि अब ये फ्लोर्स की शकल में था और अब जो है कि इज की सारी फ्लोर्स तूट चुकी है this is just walls now I'll show you from this side as well आप लेख लेख लिए दिस रिखिए लेख लग इसे इन्टरिव के बारे में कुछ इफमेशन दिया इस वगल डिखेंद्ट नस्टार्व याने कर लेख लेखितक लोगें वीरन कोशना इस तरफ से जो जो स्कुरिटी का दोर था जहां पर वो इसको गाड करते थी कि कोई वहां से बिना security के entrance नहीं हो सकता यह इस अमेन entrance you can say this is some information for that they have some lights here and if you come in the evening time शाम के वाक में आपको इसका बहुत ही खुबसूरत view मिलता है जब आप यहां से cross करते है गाड़ी में या by walk तो आप देखेंगे इन्होंने जो lights लगए उसकी वज़ज़ से इस castle का view बहुत खुबसूरत लगता है यह lights तक रिबन उन्होंने castle के जारों तरफ नस्ब की हुई है so you can say के वो इसको बहुत अच्छे से प्रेजंट करते हैं अपने टूरिस्ट को जो प्रेज़स्ट को अपने में शोरिस्ट को बहुत करते हैं झाल से बहुत व्रेज बहुत करते हैं यहां से वो अपने हमलावरों के उपर निशाना लगाने के लिए यूज करते थे इस विंडो को करता है कि अने हम अनुज करते हैं से अनुज करते हैं अनले को पुबाँ करते हम थे जबाइब विंडों है कि भी यूज करते हैं च्राद दो कर दो है little नहीं है ँपतंग फस्थ सब्सक्रा चाहिकंस सब्सक्राओ यूसें दो शुद व्यूसें कि पग्रीऔर ke शम्नार से ऐन्य दो के da're और यह पिलर्स प्रोटेक्शन के लिए यूज किया जाते थे जहां से लोग अगर कोई हमला करता था तो उसको अंदर से डिफेंड करने के लिए यहां से आप देख सकते हैं कि यह सुराख था जहां से अपनी गन्स के जरीए अपने हमलावां उपर फाइरिंग करते थे so I think there's a really brief introduction I have done today for you guys hopefully you will like this video and of course I must say you have to like the video share the video and subscribe my channel so that I will bring the beautiful and historical places to you guys next vlog के लिए मैं आप से इजाज़ चाहता हूँ Allah आप तब तब को सलामत रखे, खैरियत से रखे और उमीद करता हूँ कि आप लोग मुझे भी आपी लोग मी आप तब तबी thank you so much guys have a lovely day see you in my next vlog take care, Allah Hafiz like, share, subscribe the channel